तो दोस्तों आज की वीडियो में आप सभी को बताने वाला हूं कि अगर आपका यहां पे डाटा ओपन है और आपका नेट नहीं चल रहा है या डाटा शो भी नहीं कर रहा है तो इस सभी प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करें। दोस्तों कि जैसे कि मैं यहाँ पे देख सकते हैं कि मैं यहाँ पे डाटा ओपन करके रखा हूँ, फिर भी यहाँ पे मैं अपना यूट्यूब खोलता हूँ तो यहाँ पे देख सकते हैं नो कनेक्शन लिख रहा है। अगर होम पे जाता हूँ तो यहाँ पे सर्च कर रहा है। तो अगर इस तरीके से आप यहाँ पे डाटा खोले हैं और डाटा खोलने के बाद भी आपका नेट नहीं चल रहा है और यहाँ पे ऊपर देख सकते हैं डाटा शो भी नहीं हो रहा है, तो इस सभी प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व कर दें कि आपको इस प्रकार का इशू ना आए कभी। तो दोस्तों आप सभी इस वीडियो के अंत तक बने रहिएगा, मैं स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा कि इस प्रॉब्लम को कैसे अच्छे से सॉल्व करें। तो यहाँ पे देख सकते हैं, मैं फिर से आप सभी को दिखा दूँ तो यहाँ पे डाटा ओपन है फिर भी मेरा नेट नहीं चल रहा है, ना यहाँ पे शो हो रहा है ऊपर। तो इस सभी प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करेंगे मैं आप सभी को पहला स्टेप बता देता हूँ। तो आपको पहला स्टेप में अपने सेटिंग को खोल लेना होगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं मेरा इस तरीके से सेटिंग खुल गया और आप भी अपने सेटिंग को खोल लीजिएगा। और यहाँ पे सेटिंग खोलने के बाद आपको मोबाइल नेटवर्क का ऑप्शन मिलेगा, तो यहाँ पे मोबाइल नेटवर्क वाले ऑप्शन पर क्लिक कीजिएगा। जैसे मोबाइल नेटवर्क वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हैं तो इस तरीके से ऑप्शन खुलता है आप सभी के सामने। तो यहाँ पे one SIM and two SIM दिखाएगा। तो यहाँ पे आप जिस सिम से अपने नेट को यानी कि डाटा को यूज करते हैं उसी सिम पर क्लिक करेंगे। तो यहाँ पे मैं वन से यूज करता हूँ तो वन पे क्लिक करूँगा। तो जैसे वन पे क्लिक किया हूँ तो इस तरीके से ऑप्शन खुलेगा आपके सामने। तो यहाँ पे आपको करना क्या होगा, सबसे पहले आपको ये प्रीफेयर्ड नेटवर्क टाइप में जाना होगा। तो यहाँ पे क्लिक करेंगे। तो जैसे इस पर मैं क्लिक कर देता हूँ तो इस तरीके से ऑप्शन खुलता है। तो यहाँ पे आपको देख सकते हैं two G only, three G and four G का ऑप्शन मिल रहा है। तो कभी-कभी क्या होता है किसी के मोबाइल में यहाँ पे थ्री जी पे रहता है, इसके वजह से भी नेट नहीं चलता है। तो यहाँ पे आपको four G, three G, two G auto करके रखना है, मतलब सबसे ऊपर वाला जितना लास्ट होगा आपको उतना करके रखना है। तो यहाँ पे मेरे में last four G, three G, two G auto करके दिखा रहा है, मैं उस पर करके यहाँ पे सिंपली रखा हूँ। तो आप भी अगर यहाँ पे ध्यान दे दीजिएगा और यहाँ पे सबसे ऊपर ट्रिक लगा के रखिएगा। तो यहाँ पे मैं सबसे ऊपर ट्रिक लगा के रखा हूँ। उसके बाद यहाँ पे बैक आ जाता हूँ। बैक आने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं नीचे लिखा है एक्सेस पॉइंट नेम, इस पर क्लिक करेंगे। जैसे इस पर क्लिक करते हैं तो इस तरीके से ऑप्शन खुलता है। कभी-कभी क्या होता है यहाँ पे एक्सेस पॉइंट नेम में आपका जो यहाँ पे एक्सेस पॉइंट बना रहता है वो डिलीट हो जाता है गलती से, उसके कारण भी आपका नेट नहीं चलता है। और यहाँ पे नेट चालू होने के बाद यानी कि डाटा चालू होने के बाद भी यहाँ पे डाटा शो नहीं करता है, इसके कारण भी। तो यहाँ पे इसको आपको करना क्या होगा, सिंपली यहाँ पे थ्री डॉट पर क्लिक करना होगा। जैसे थ्री डॉट पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर रीसेट एक्सेस पॉइंट दिखा रहा है, इस पर क्लिक करेंगे। जैसे इस पर क्लिक कर देते हैं तो यहाँ पर रीसेट एक्सेस पॉइंट पर फिर से क्लिक करेंगे। जैसे इस पर क्लिक करते हैं तो रिस्टोरिंग करके आएगा। उसके बाद इस तरीके से ये एयरटेल का ऑप्शन ऊपर आ जाएगा और यहाँ पे देख सकते हैं सबसे ऊपर मेरा नेट भी शो होने लगा और नेट भी चलने लगा और नोटिफिकेशन भी आने लगा। यहाँ पे मैं लाइव प्रूफ दिखा दिया कि अगर आपका नेट नहीं चालू होता है या नेट चालू करने के बाद नेट नहीं चलता है, यहाँ पे अगर शो भी नहीं होता है तो उसको कैसे सही करें, मैं यहाँ पे आपको लाइव भी दिखा दिया। तो आप भी इसी तरीके से अपने एक्सेस पॉइंट को रीसेट कर लीजिएगा और जितना भी नेट का इशू संबंधित होगा आपको वहीं पे सॉल्व हो जाएगा। यहाँ पे आप लाइव देख चुके हैं, जैसे ही मैं रीसेट किया हूँ एक्सेस पॉइंट को तो यहाँ पे अपने आप से यहाँ पे डाटा चालू हो गया है और नेट भी चलने लगा है। तो यहाँ पे मैं फिर से होम पे जाता हूँ। होम पे जाने के बाद यहाँ पे फिर से अपना यूट्यूब खोलता हूँ। यूट्यूब खोलने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं बैक ऑनलाइन करके आ गया और यहाँ पे यूट्यूब चलने लगा। तो इस तरीके से आसानी से अपने इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो ये अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा। अगर आपको कोई भी क्वेश्चन पूछना है हमसे तो आप मेरे इंस्टाग्राम पे जाके मुझसे डायरेक्ट बात कर सकते हैं। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही, फिर से एक अगले वीडियो में मिलता हूँ, तब तक के लिए बाय।